Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम सप्ताह के दिनों के नाम के बारे में जानेंगे, Hindi में भी देखेंगे, english में भी देखेंगे और सप्ताह के दिनों के नाम को कैसे हम इजीली लर्न कर सकते हैं उसके लिए एक एक्टिविटी भी देखेंगे। तो चलिए पहले हम नाम जान लेते हैं सप्ताह के दिनों का। सप्ताह में कुल सात दिन होते हैं। पहला दिन संडे रविवार, दूसरा मंडे सोमवार, तीसरा ट्यूसडे मंगलवार, चौथा वेडनेसडे बुधवार, पांचवा थर्सडे बृहस्पतिवार, छठा दिन होता है शुक्रवार फ्राइडे, सातवां दिन होता है सैटरडे शनिवार। तो चलिए हम एक्टिविटी के थ्रू इसे लर्न करना सीखते हैं कि कौन से दिन के पहले और बाद में कौन सा दिन आता है। ये हमने एक डायग्राम बना रखा है, एक एक्टिविटी बना रखी है। आप चाहें तो इस एक्टिविटी को बना सकते हैं सप्ताह के दिनों का नाम इजीली लर्न करने के लिए। अब हम देखते हैं इसकी सहायता से सप्ताह के दिनों के नाम कैसे लर्न किया जाए। मान लीजिए आज मंगलवार है तो मंगलवार पे हम इसे ड्रैग कर देंगे। उसके बाद देखेंगे मंगलवार के पहले कौन सा दिन आता है, यानी कि मंडे सोमवार। मंगलवार के बाद में कौन सा दिन आता है, यानी कि वेडनेसडे बुधवार। आप इस तरीके से देख पा रहे होंगे। अब हम इसे ड्रैग करके अगर मंडे पे ले जाते हैं तो मंडे के पहले कौन सा दिन आता है, संडे यानी कि रविवार, और मंडे के बाद में कौन सा दिन आता है, ट्यूसडे यानी कि मंगलवार। इसी तरीके से अब हम देखते हैं बृहस्पतिवार पे ड्रैग करके रखते हैं। बृहस्पतिवार के पहले कौन सा दिन, बुधवार यानी कि वेडनेसडे। बृहस्पतिवार के बाद में कौन सा दिन, फ्राइडे यानी कि शुक्रवार। इस तरीके से इसे ड्रैग करके हम सप्ताह के दिनों के नाम और उनके पहले का दिन और उनके बाद का दिन भी अच्छे से लर्न कर सकते हैं। एक्टिविटी के थ्रू यदि आप लर्न करते हैं तो ये हमेशा के लिए आपके माइंड में सेट हो जाता है और आप कभी नहीं कंफ्यूज होंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा और ये एक्टिविटी आप घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा सप्ताह के दिनों को लर्न करने के लिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरीके की हेल्पफुल वीडियो आपको मिल सके। Thanks for watching this video.